नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा कि ग्रामीण डाक सेवकों की जो सैलरी है उसमें इजाफा होने वाला है और जो बकाया होगा, जो एरियर होगा वो जनवरी से मिलेगा। और ये मैं डीए की बात कर रहा हूँ, जो डियरनेस अलाउंस, जो महंगाई भत्ता बढ़ता है जनवरी से, जो जिसका अनाउंसमेंट मार्च में होता है, लेकिन लगभग कंफर्म हो चुका है, क्योंकि अभी आप अपने स्क्रीन पर प्रेस रिलीज़ देख रहे हैं Labour bureau का, Ministry of Labour and Employment Labour Bureau का ये प्रेस रिलीज़ है, रिलीज़ हो चुका है। और इसको थोड़ा सा हम पढ़ के समझते हैं कि कितना परसेंट बढ़ेगा। देखिए, the All India CPI consumer price index for December 2023 decreased by 0.3 percent. तो ये 0.3 परसेंट से डिक्रीज़ हुआ है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। मतलब क्या है कि लगभग ना के बराबर ये डिक्रीज़ हुआ है। तो जितना पिछली बार चार परसेंट जो बढ़ा था, जो डीए बढ़ा था पिछली बार, आपको पता है 42 परसेंट डी था, उसके बाद प्लस फोर परसेंट इंक्रीज हुआ था। तो अभी मौजूदा जो करंट रेट है डीए का वो 46 परसेंट है, मतलब छियालीस प्रतिशत अभी महंगाई भत्ता सभी को मिलता है। तो लगभग 0.3 परसेंट ही ये डिक्रीज हुआ है। तो अगर परसेंटेज में देखें देखा जाए तो 0.2 परसेंट ये डिक्रीज़ हुआ है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, लगभग ना के बराबर ये डिक्रीज़ माना जाएगा। तो इसलिए उतना ही डीए जितना 4 परसेंट पिछली बार बढ़ा था, वही 4 परसेंट फिर इस बार बढ़ने वाला है। तो टोटल जो डीए होगा वो 46 से बढ़कर 50 परसेंट डीएनएस अलाउंस हो जाएगा। आपको पता है कि बेसिक पे का 50 परसेंट डी हो जाएगा, बेसिक पे के हिसाब से 50 परसेंट डी आपके salary में इंक्लूड होगा। तो ये 31 जनवरी 2024 को रिलीज़ हुआ था प्रेस रिलीज़, आप देख सकते हैं Labour bureau का ये सर्कुलर है और 31 जनवरी 2024 को ये रिलीज़ हुआ। तो लगभग अब कंफर्म हो चुका है, क्योंकि पहले बहुत सारी अटकलें लगाई जा रही थी डीए कितना बढ़ेगा इलेक्शन के पहले, कहीं हो सकता है ज़्यादा बढ़े, क्योंकि डीए कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के हिसाब से बढ़ता है, तो इसलिए ये इस बार 4 परसेंट बढ़ने की आशंका है। सीपीआई जो है वो ज़्यादा डिक्रीज नहीं हुआ है, लगभग 0.22 percent increased by 0.22 percentage with respect to previous month as compare to decrease up of one zero point one five percent. ये लगभग ना के बराबर डिक्रीज हुआ है, तो उतना ही अनचेंज रहेगा ये डीएनएस अलाउंस मात्र फोर परसेंट इस बार बढ़ेगा। टोटल कुल मिला के फिफ्टी परसेंट डी हो जाएगा। और जो बात रही अगर मर्ज की, तो मर्ज का कोई ऐसा अभी कोई सर्कुलर नहीं है, तो और इसके बारे में जो भी अपडेट आएगा मैं बताऊंगा। आज के वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नए अपडेट के साथ।